क्रिकेटर्स और बॉलीवुड का गहरा रिश्ता रहा है, मगर इस रिश्ते में कई बार बड़े विवाद भी देखने को मिले हैं। ऐसे में आज हम उन पाँच मशहूर अभिनेत्रियों के बारे में बताएँगे जिनके साथ कई बड़े खिलाड़ी विवादित घटनाओं में फंस गए। पहला नाम है ऋषभ पंत और उर्वशी रौतेला। ऋषभ पंत और उर्वशी रौतेला के बीच अफेयर के चर्चे भी बड़े पैमाने पर हुए थे। एक इंटरव्यू के दौरान उर्वशी ने कहा था कि पंत की तरफ से उन्हें सत्रह मिस कॉल रिसीव हुई थी। इसके तुरंत बाद पंत ने एक इंस्टाग्राम स्टोरी पोस्ट की जिसमें लिखा था, यह मजेदार है कि कैसे लोग इंटरव्यू में केवल कुछ लोकप्रियता बढ़ाने के लिए और सुर्खियां बटोरने के लिए झूठ बोलते हैं। फिर उर्वशी ने ऋषभ पंत के लिए पोस्ट शेयर किया और छोटू भैया बोलते हुए उन्हें अपने खेल पर ध्यान देने के लिए कहा। बाद में पंत ने भी इस बॉलीवुड एक्ट्रेस को दीदी लिखकर संबोधित किया और यह कोल्ड वॉर अब तक जारी है। दूसरा नाम है anushka sharma और सुनील गावस्कर। 2020 आईपीएल के दौरान आरसीबी और पंजाब किंग्स के बीच खेले गए एक मुकाबले में विराट कोहली पाँच गेंदों में सिर्फ एक रन बनाकर आउट हो गए थे। यह वो आईपीएल सीजन था जिसे कोविड नाइनटीन महामारी के कारण रोक दिया गया था और खिलाड़ी एक लंबे लॉकडाउन के बाद वापस एक्शन में आए थे। ऐसे में कमेंट्री कर रहे पूर्व दिग्गज बल्लेबाज सुनील गावस्कर ने कहा था कि लॉकडाउन के दौरान विराट ने सिर्फ अनुष्का की गेंदों से प्रैक्टिस की है, मैंने एक वीडियो भी देखी है। गावस्कर का यह बयान विराट की बीवी anushka sharma को बिल्कुल रास नहीं आया और उन्होंने इस महान खिलाड़ी पर अपनी भड़ास निकाल दी। अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर anushka sharma ने लिखा, मिस्टर गावस्कर, आपका संदेश अप्रिय है, यह एक तथ्य है, लेकिन मुझे यह जानकर अच्छा लगेगा कि आप मुझे बताएँ कि एक पति के खेल के लिए आपने उसकी बीवी पर इस तरह का व्यापक बयान देने के बारे में क्यों सोचा। अगला नाम है viv richards और नीना गुप्ता। वेस्टइंडीज के पूर्व दिग्गज क्रिकेटर viv richards और अनुभवी अभिनेत्री नीना गुप्ता उन्नीस सौ अस्सी के दशक में कुछ अवधि के लिए रिलेशनशिप में थे, लेकिन viv richards पहले से ही शादीशुदा थे। उनकी एक मसाबा गुप्ता नाम की बेटी भी है जिसका जन्म उन्नीस सौ नवासी में हुआ था। ऐसा कहा जाता है कि नीना को जब पता चला कि वह प्रेग्नेंट हैं तो उन्होंने अबॉर्शन नहीं कराने का मन बना लिया। वह मसाबा को जन्म देना चाहती थी। रिचर्ड से शादी करना बहुत दूर की बात थी क्योंकि वह पहले से ही मैरिड थे। नीना का पालन पोषण एक रूढ़िवादी परिवार द्वारा किया गया था और उन दिनों बिना विवाह के बच्चा पैदा करना अनसुना था। मुंबई मिरर के साथ एक इंटरव्यू में नीना ने एक बार कहा था, अगर कोई एक चीज वह अपने अतीत से बदलना चाहेंगी तो वह है शादी के बिना बच्चे को जन्म देना, क्योंकि हर बच्चे को माता पिता दोनों की ज़रूरत होती है। मैं मसाबा के साथ हमेशा से ईमानदार थी, इसलिए इससे हमारे रिश्ते पर कोई असर नहीं पड़ा, लेकिन मुझे पता है कि उसे क्या भुगतना पड़ा है। चौथा नाम है संगीता बिजलानी और मोहम्मद अजरुद्दीन। साल 2000 में मैच फिक्सिंग में फंसने से पहले अजरुद्दीन ने अपनी पहली बीवी नौरीन को तलाक देकर साल उन्नीस सौ छियानवे में बॉलीवुड एक्ट्रेस संगीता बिजलानी से शादी करके जमकर सुर्खियां बटोरी थी। एक रिपोर्ट के मुताबिक बैडमिंटन खिलाड़ी ज्वाला गुट्टा के साथ अफेयर के कारण अजरुद्दीन की दूसरी शादी भी 2010 में टूट गई। संगीता ने बाद में एक इंटरव्यू में कहा कि वह अजहर के अफेयर के बारे में खबर पढ़कर भयभीत हो गई। शादी और रिश्तों के बारे में बोलते हुए उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि एक महिला बहुत शानदार हो सकती है और पुरुष कभी भी भटक सकता है। आखिरी नाम है राय लक्ष्मी और महेंद्र सिंह धोनी। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी हमेशा से सुर्खियों में बने रहे हैं। साल 2008-2009 में धोनी और south Indian actress Raai Laxmi की डेटिंग की खबर काफी वायरल हुई थी। लक्ष्मी और धोनी को अक्सर एक साथ देखा जाता था और इसने उनके रिलेशनशिप में होने की खबरों को और तेज कर दिया। न्यूज़ 18 की एक रिपोर्ट के अनुसार आईपीएल के दौरान उन्हें कई पार्टी में देखा गया था और वहीं सुरेश रैना की बर्थडे पार्टी में भी ये दोनों स्पॉट किए गए थे। साल 2014 में इस एक्ट्रेस ने अपने ब्रेकअप के बारे में खुलकर बात की थी। उन्होंने कहा, मुझे विश्वास होने लगा है कि धोनी के साथ मेरा रिश्ता एक दाग की तरह है जो लंबे समय तक नहीं रहेगा। राय लक्ष्मी ने इस बात पर भी हैरानी जताई कि उनके ब्रेकअप के सालों बाद भी लोग इसके बारे में बात करते रहते हैं। हालांकि इस मामले पर धोनी ने कभी कोई बयान नहीं दिया, लेकिन यह मुद्दा उनके लिए विवादित हो गया।